Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे rokeya sakhawat hossain के बारे में and her dreams about lady land. ये दो चीजें पढ़ने वाले हैं, दो चीजें एक ही कहानी में पढ़ेंगे, लेकिन कैसे क्या सारी चीजें समझाता हूं। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, पिछले वीडियो में जब हमने लर्निंग अबाउट चेंज वाला जो टॉपिक पढ़ा था तो उसमें हमने देखा कि दो स्टोरीज थी, किस तरह से महिलाओं ने अपनी स्थिति सुधारी, अपने साथ साथ में और जो दूसरी महिलाएं थी उनकी स्थिति सुधारी। तो हमने पंडिता रमाबाई की कहानी देखी, हमने राजसुंदरी देवी की कहानी देखी, और उसी सीरीज में अब एक और कहानी हमारे पास किसकी है, rokeya sakhawat hossain की है। ठीक है, अब देखो क्या है, she was born into a rich family. ये उन्हें एक एडवांटेज रहा कहीं ना कहीं कि एक अच्छे घर में पैदा हुई जहां पे पढ़ाई लिखाई को थोड़ा सा क्या दिया जाता था, इंपॉर्टेंस दिया जाता था। लेकिन समझना इस चीज में भी पूरी तरह से ऐसा नहीं कि हाँ बेटी जो पढ़ना है वो पढ़ो, वहां पे बहुत वो जो पढ़ाया जा रहा था तो वो इस हिसाब से कि वो सोसाइटल स्टेटस को मेंटेन रख सके अपने। ठीक है, तो she knew how to read and write Urdu, तो उन्हें उर्दू सिखाया गया। ठीक है, बहुत सारे कारण है, तो रिलीजियस अटैचमेंट भी हो गया और उसी के साथ साथ में क्या हो गया कि हाँ पढ़ लिख सकती, उर्दू पढ़ लिख सकती, कुरान पढ़ सकती, सारी चीजें। अब क्या होता है, तो उन्हें उर्दू तो सिखाई गई, लेकिन she was stopped from learning Bangla and English. Bangla और इंग्लिश लैंग्वेज उन्हें नहीं सिखाई गई। क्यों नहीं सिखाई गई? तो बांग्ला और इंग्लिश लैंग्वेज उन्हें इसलिए नहीं सिखाई गई क्योंकि सोसाइटी जो थी ना, तो देखो सोसाइटी में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी उस समय पे, स्टीरियोटाइप्स बनाना। ठीक है, तो सोसाइटी क्या सोचती थी, क्या कंसीडर करती थी कि सोसाइटी का ऐसा मानना था कि अगर वो बांग्ला और इंग्लिश सीखेगी तो इन लैंग्वेजेस में क्या होता है, ऐसा टेक्स्ट पाया जाता है, मतलब ऐसी बुक्स हैं जो कहीं ना कहीं क्या करेगी, उनके बिहेवियर के ऊपर एक गलत इंपैक्ट क्रिएट करेगी। क्योंकि इंग्लिश की जो बुक्स थी तो क्या माना जाता था कि वेस्टर्न कल्चर जो है तो वेस्टर्न कल्चर इंडियंस को सिखा देंगी, और ये माना जाता था कहीं ना कहीं वो मॉरली करप्ट हो जाएंगी। ठीक है, उनके मॉरल एटीट्यूड में कहीं ना कहीं क्या आ जाएगा, चेंज आ जाएगा। तो ये सारी चीजें कंसिडर की जाती थी, इसीलिए उन्हें इंग्लिश नहीं सीखने दिया, बांग्ला नहीं सीखने दिया। लेकिन अब वो क्यों सीखना चाहती थी? क्योंकि आप जितनी लैंग्वेज, अगर आज मुझसे कोई बोले कि आपको मैं लैंग्वेज सिखा दूंगा तो मैं बड़ा खुश होऊंगा। क्यों? क्योंकि आप जितनी लैंग्वेजेस पता रहेगी ना आपको, आप उतना ज्यादा क्या कर सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं चीजों को, उतना समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, जान सकते हैं ना। तो उसी सेंस में क्या होता है कि she learn to read and write Bangla and English with the support of her elder brother and elder sister. तो उन्होंने क्या किया, बांग्ला और इंग्लिश लैंग्वेज भी लेकिन सीख ही ली। कैसे सीखी? तो अपने बड़े भाई बहन की मदद से उन्होंने सीख लिया सारी चीजों को। जब सब कुछ सीख लिया तो सीखने के बाद उन्होंने क्या किया पता है, she became a writer and wrote a story titled Sultana's Dream. एक बुक लिखी उन्होंने, सुल्ताना's ड्रीम, एक पूरी की पूरी कहानी लिखी। ठीक है, अब देखो क्या है, तो क्यों लिखी, क्योंकि उन्होंने इंग्लिश सीखी तो वो प्रैक्टिस करना चाह रही थी कि हाँ इंग्लिश कैसे, मतलब क्या आ रहा है उन्हें इंग्लिश में क्या नहीं। तो अपने इमोशंस, अपने एक्सपीरियंसेस को उन्होंने क्या किया, पेन डाउन कर दिया और इंग्लिश लैंग्वेज में उन्होंने एक बुक लिखी सुल्ताना's ड्रीम। तो अब क्या होता है, तो यहाँ पे उन्होंने कंसेप्ट प्रेजेंट किया, the concept of lady land, ठीक है, her dream about lady land. अब लेडी लैंड क्या है देखो, तो नाम से समझ में आ रहा है लेडी लैंड। तो अधिकतर क्या होता था कि मैन जो रहते हैं, तो मैन डोमिनेटेड सोसाइटी में सारी चीजें क्या होती है, मैन क्या कर रहे हैं तो सारे काम मैन कर रहे हैं, सारे काम मैन कर रहे हैं, मैन के पास में सारी पावर है, इस तरह की सोसाइटी हम प्रिज्यूम कर सकते हैं उस समय पे, ठीक है। तो लेट बात करें यहाँ तो लेट नाइनटीन एटीन नाइनटीज के आसपास की बात है ये, ठीक है। तो उस समय पे क्या होता है, उस समय पे अगर देखा जाए या फिर अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी की जब बात करें तो जब उन्होंने बुक लिखी थी तो उस समय पे क्या है कि सोसाइटी कैसी थी सोच लो, आज से मतलब लगभग लगभग 120 साल पहले की बात कर रहे हैं हम। तो उस समय पे भी कंजर्वेटिव सोसाइटी बहुत ज्यादा, तो वहां पे वो क्या बोलती है कि एरोप्लेन जो है तो कौन उड़ाएगा, विमेन उड़ा रही है। कार जो ड्राइव कर रहे हैं तो कौन कार ड्राइव करेगा, विमेन कार ड्राइव कर रही है। मतलब वो सारे काम जो मेल के लिए रिजर्व थे वो सारे काम किसने कर लिए, फीमेल ने कर लिए। उनकी लेडी लैंड का ये कंसेप्ट था, एक ऐसी दुनिया बनाई उन्होंने, ठीक है, जहां पे वो अपनी सिस्टर के साथ शेयर पर निकलती थी। फिर क्या होता था और तो वहां पे मैन जो है तो मैन के पास हथियार जरूर होंगे, लेकिन उन सारे हथियारों से लेस जो मैन है तो उन सारे पुरुषों को महिलाओं ने अपने दिमाग से, अपनी मेंटल पावर से हरा दिया है। इस तरह की एक लेडी लैंड उन्होंने कंस्ट्रक्ट की, एक बनाई, ठीक है, अपनी स्टोरी में। आया समझ में? तो सुल्ताना's ड्रीम, तो ये सुल्तान सुल्ताना का ये एक ख्वाब था कि वो एक ऐसी दुनिया बनाए। तो उस तरह से आप देखो, आप अभी बोल सकते हो कि इसमें है क्या सर, नया क्या है ये बताओ। आप एक कहानी लिखी उन्होंने, हो गया खत्म, लेकिन कहानी किस टाइम पीरियड पे लिखी है, उनके टाइम पीरियड को देखो, समझो, वहां की स्थिति को भापो जरा थोड़ा सा, ठीक है, उस स्थिति को क्या करो, फील करो, और फिर सोचो कि उस समय पे ऐसा लिख देना, एक ऐसा टाइम पीरियड था जब क्या था, जब विमेन को स्कूल तक नहीं पहुंचाया जा रहा था, और वहां पे आप ऐसी बात कर रहे हो कि वहां पे आप ऐसी बात कर रहे हो कि सारे काम विमेन कर लेगी, तो इसके लिए बहुत करेज चाहिए, एक बहुत फोरसाइट चाहिए रहेगी, आपको दूरदृष्टि रखना होगी, ठीक है, आगे का सोचना होगा। जैसे कि एग्जांपल देता हूं, आज से 50 साल पहले कोई इंसान सोचेगा कि आपको कहीं नहीं जाना, अपने कान पे हाथ रखना, एक, एक प्लास्टिक का टुकड़ा रहेगा आपके पास में, हो सकता है मेटल का भी हो, उस पर आप इधर से बोलोगे और दुनिया के किसी दूसरे कोने में कोई इंसान होगा, उससे आप बातचीत कर पाओगे, तो वो हंसने लगेंगे, बोलेंगे ऐसा हो सकता है क्या, लेकिन किसी ने तो सपना देखा होगा, सोचा होगा, तभी तो पॉसिबल हुआ, ठीक है। अब मैं कहूं आज से कि आज से 50 साल बाद ऐसा हो, मतलब जैसे आज मैं आपको एक कहानी बताता हूं कि ऐसा होने वाला है आगे जाके कि आपको कुछ नहीं करना होगा, एक एक टैबलेट खाना होगी और आप गायब हो जाओगे, इनविजिबल। तो अब आप हंसोगे आज मुझ पर, क्यों? क्योंकि आप बोलोगे ऐसा हो सकता है क्या, लेकिन ये वीडियो लेक्चर रहा अगर, तो आज से 50 साल बाद हो सकता है शायद ऐसी कुछ इन्वेंशन हो जाए, ठीक है, ऐसा कुछ डिस्कवर कर लिया जाए, तो सारी पॉसिबिलिटीज होती हैं। आ गया समझ में? अब इन्होंने क्या है, बस आपको एक विजन देखना होगा ना, एक दूरदृष्टि रखना होगी, उन्होंने दूरदृष्टि रखी और बताया। तो this was all about the story of Rokeya Sakhawat Hossain जो मैंने आपको समझाई। अभी एक चीज समझो यहाँ पे, अब हमारा टॉपिक लगभग लगभग कंक्लूजन पे आ गया है, जो हमने देखा कि किस तरह से विमेन ने लर्निंग फॉर चेंज में हमने देखा कि विमेन ने कैसे बदलाव लाई, तीन स्टोरीज पढ़ी हमने। तो अब ये तीनों स्टोरीज पढ़ने के बाद में विमेन और एजुकेशन आज के कंटेक्स्ट में अगर बात करें, स्टोरीज तो पुरानी होगी, चलो आप बोलोगे तब समय कुछ और था, आज के कंटेक्स्ट में बात करें विमेन और एजुकेशन का कितना रिलेशन है, तो नो डाउट सिचुएशन इंप्रूव हुई। आज लड़कियों के पास में क्या है, एक्सेस है कि वो पढ़ सकती हैं, अपने सोसाइटी में अपने आप को स्टैब्लिश कर सकती है, सारी चीजें कर सकती हैं आज लड़कियां। लेकिन एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या है जो जानना है, समझना है हमें यहाँ पे, वो ये है कि आज भी बहुत सारी लड़कियां ऐसी हैं, बहुत सारा मतलब फीमेल जेंडर जो है तो एक बड़ा सेगमेंट ऐसा है जो क्या है पढ़ नहीं पा रहा है गरीबी के कारण, एक्सेसिबिलिटी नहीं है वहां तक वो पहुंच नहीं पा रही स्कूलों तक, ठीक है। सोसाइटल स्ट्रक्चर ऐसा है कि कहीं रूरल एरियाज में, गांव में सोचा था लड़की को क्यों पढ़ा रहे हो भैया तुम, ठीक है, क्या करेगी लड़की पढ़ के। तो ये जो रिजिड एक्सपेक्टेशंस है ना, जिनके बारे में हम चैप्टर में आगे पढ़ के आए हैं, उन्हें तोड़ने की, इन स्टीरियोटाइप्स को खत्म करने की आज भी हमें जरूरत है। क्लियर है? तो इसी के साथ हमारा ये वाला टॉपिक कंप्लीट होता है। Hope you enjoyed it. Next video lecture में इसी चैप्टर का अगला टॉपिक पढ़ने वाले हैं। यहां तक किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.